इस वीडियो में हम फलियां बिना रहे हैं ग्रेवी वैली पानी कम डालने तो वह भूजिया ताइप बन जाएंगी लेकिन सेम रेसिपिया फॉलो करेंगे और बहुत ही इजी और टेस्टी बनती है अससे नामने करें वेलकम ते लाफ तो को कि युकें डेट बेस्ट पेस्ट फेर एजी कुकिंग एक किलो फलियां यह दाने निकले में और एक धिम्याना प्याज है एक तबस्पून अद्रक लैसन का पेस्ट है एक बड़ा टिमाटर तीन-चार हरी मिर्चे है दही है आदा अगर आप नहीं डालना चाहते तो मड़ डालें नहीं ऑप्शनल है बिलकुल नमक है एक तबस्पून टू टीस्पून लाल मिर्चें एक टीस्पून हल्दी और तकरीबर एक टीस्पून ही गरम मसाला जो लोग पहली बार मेरी डेख रहे हैं तो मेरा चानल है इजी और ब और मैंने देशी के लिए वसे इसमें डाल देंगे प्यास और इसको एक दो मिनट के लिए चुम्म चला के और साथ ही आपने डाल देना है अद्रक और लेसन और अब अद्रक और लेसन को हमें थोड़ सो गोल्डन ब्राउन होने तक बहूनना है अब देखे अच्छे से गोल्डन हो गया है अब मैं इसमें दही डाल दोंगी अगर आप लोग दही में नहीं बनाते तो फिर दही मत डालिएगा क्योंकि दही का भी अपना टेस्ट होता है फ्लेवर होता है तो माटर डाल देंगे और साथ ही हम इसमें नमक मिर्च और अब हम इसको अच्छे से मिलेंगे जब तक के यह घी छोड़ दें अब यह आप देख रहे हैं मसाला बहुन रहा लेकिन है अब गी अब गी में बिल्कुल अलग निज़र आ रहा है मिसाला अलग अब हम इसमें पहली आ डाल देंगे इनके डाल के बिनेंगे नहीं सिर्फ चम्म चलाएंगे और फिर हम इसमें पानी शामिल कर देंगे अगर आप इसको सुकी सुकी बिनाना चाते हैं भुजिया और फिर उसको हलकी आज पे गलने के लिए रख देंगे लेकिन मुझे ये ग्रेवी वाली बनानी इसलिए में थोड़ जादा प्नानी डालोंगी ताके पकने के बाद इसमें ग्रेवी भी रहे इतना पानी काफी है और तो फिर स्वार डाल दो तो इसको हम कलर करके रख देंगे जब अच्छे से बाल आ जाएगा पकना शुरू हो जाएगा सालन तो हम आँच हलकी कर देंगे और तो क्रीबन 20 मिनट में तीस मिनट में ये गल जाती है ठीक है और जब ये गल जाएगी तो हम इसके अंदर डाल देंगे गरम मसाला और इसको फिर से कवर कर देंगे फाइव मिनर्स के लिए और इसके बाद आप इसको मज़े से इंजॉए करें पराथे के साथ चपाथी के साथ और सब्सक्राइब माई चानल जल्दी से सब्सक् चानल जल्दी के साथ फ्रेंड्स के साथ मेरे फेस्बुक पेज को लाइक करें जाके